नमस्कार, मैं कुंदन आप सभी का Sahitya ganga चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम प्रस्तुत हुए हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध शिरीष के फूल लेकर के। इस निबंध का हम लोग सारांश देखेंगे, फिर साहित्यिक समीक्षा देखेंगे और उसके बाद इससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर कैसे लिखे जाएं उसके बारे में हम आप लोगों को कुछ टिप्स देंगे। सबसे पहले मैं यह कहूँगा कि यदि आप परीक्षार्थी हैं तो इस video को अंत तक अवश्य सुने, तभी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। इस video को सुनने के बाद शायद एक बार में तो ना हो, लेकिन दो या तीन बार अगर आप सुनते हैं तो इस पाठ के सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे। इस पाठ से संबंधित सारे प्रश्नों के उत्तर आपके दिमाग में क्लियर हो जाएंगे। तो आइए हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले इस पाठ के सारांश को देखते हैं। यह निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के कल्पलता नामक निबंध संग्रह से संग्रहित है। इस पाठ को जब मैंने पढ़ा तो उसको मैंने आठ भागों में बांटा है। आठों भाग मैंने स्क्रीन पे लिख दिया है। शिरीष के फूल निबंध जब शुरू होता है तो उसमें किन-किन पैराग्राफों में किन-किन चीज़ों को लेकर के संकेत किया गया है उनको मैंने आपके सामने रख दिया है और यही इस पाठ की विशेषता में भी आएगा। आप चाहें तो इसको विशेषता में भी लिख सकते हैं। शिरीष के फूल निबंध के माध्यम से हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने यह संदेश देने का प्रयास किया है कि जिस प्रकार शिरीष का फूल कोमल एवं उसका फल कठोर होता है, उसी प्रकार इंसान का हृदय कोमल और विचारधारा तटस्थ होनी चाहिए। इसके तर्क में वे कबीर, कालिदास, सुमित्रानंदन पंत और रविन्द्रनाथ जी के साथ ही गांधी जी को अवधूत मानकर उनके विचारों को इस निबंध में रखते हैं। तो आइए इस चर्चा को आगे बढ़ाते हुए इसके सारांश को देखते हैं। तदुपरांत हम समीक्षा को देखेंगे और फिर प्रश्नोत्तर से संबंधित कुछ और चर्चा को अंत में हम करेंगे। इस निबंध की शुरुआत में अपनी कुछ बातों को रखते हुए द्विवेदी जी कबीर के विचारों को उद्घाटित करते हैं और कहते हैं, दिन दस फूला फुलके खंखड़ भया पलास। मतलब कि पलास भी कोई फूल है जो दस दिनों में ही खंखड़ हो जाता है, यानी झड़ जाता है। इसके बाद द्विवेदी जी कहते हैं, फूल है तो शिरीष। बसंत के आगमन के साथ लहक उठता है, आषाढ़ तक जो निश्चित रूप से मस्त बना रहता है। मन रम गया तो भरे भादों में भी निर्घात फूलता रहता है, मतलब बिना बाधा के फूलता रहता है। जब उमस से प्राण उबलता रहता है और लू से हृदय सूखता रहता है, एकमात्र शिरीष कालजयी अवधूत की भांति जीवन की अजेयता का मंत्र प्रचार करता रहता है। यद्यपि कवियों की भांति हर फूल पत्ते को देखकर मुग्ध होने लायक हृदय विधाता ने नहीं दिया है, पर नितांत ठूंठ भी नहीं है। शिरीष के फूल मेरे मानस में थोड़ा हिलोल जरूर पैदा करते हैं।
अब आगे शिरीष के फूल के इतिहास और उसकी खूबियों को बताते हुए द्विवेदी जी कहते हैं कि शिरीष फूल बड़े और छायादार होते हैं। बृहद संहिता से पहले की चर्चा करते हुए कहते हैं कि अशोक, अरिष्ट, पुन्नाग और शिरीष के पेड़ों से युक्त वृक्ष वाटिका होती थी। वात्सायन के कामसूत्र के हवाले से द्विवेदी जी फिर कहते हैं कि झूला छायादार वृक्ष पर ही होना चाहिए, परंतु पुराने कवियों का मानना है कि शिरीष का पेड़ कमजोर होता है, इसलिए झूला बकुल के पेड़ पर होना चाहिए। इस पर अपनी नाराजगी व्यक्त करते हुए हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि माना कि शिरीष की डाल कमजोर होती है, पर इस पर झूलने वाली का भी वजन बहुत नहीं होता है। कवियों की यही बुरी आदत है, वे वजन का ख्याल नहीं करते हैं। मैं मोटे तोंद वाले झूलने वाले की पतियों की बात नहीं करता। इन लोगों के लिए चाहे तो लोहे का पेड़ ही बनवा ले। आगे साहित्य में शिरीष के फूल की चर्चा करते हुए के गुणों पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि शिरीष का फूल संस्कृत साहित्य में बहुत कोमल माना गया है। मेरा अनुमान है कि कालिदास ने यह बात शुरू शुरू में प्रचार की होगी। उनका इस पुष्प पर कुछ पक्षपात था। कह गए हैं, शिरीष पुष्प केवल भौरों के पदों का कोमल दबाव सहन कर सकता है, पक्षियों का बिल्कुल नहीं। इस बात के तर्क में द्विवेदी जी यह भी कहते हैं कि मेरा भी विचार यही है। फिर आगे कहते हैं कि अब इस तरह की कोमलता देखकर उनके बाद के कवियों ने यह मान लिया कि शिरीष के फूल का सब कुछ कोमल होता है, जबकि यह आज के कवियों की भूल है। इसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी स्थान नहीं छोड़ते हैं। जब तक नए फल पत्ते मिलकर धकिया कर उन्हें बाहर नहीं कर देते, तब तक वे डटे रहते हैं। वसंत के आगमन के समय जब सारी वनस्थली पुष्प पत्र से मरमरित होती रहती है, शिरीष के पुराने फल बुरी तरह खड़खड़ाते रहते हैं। मुझे इनको देखकर उन नेताओं की बात याद आती है जो किसी प्रकार जमाने का रुख नहीं पहचानते और जब तक नई पौध के लोग उन्हें धक्का मारकर निकाल नहीं देते तब तक जमे रहते हैं। आगे जीवन के सत्य पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि जरा और मृत्यु ये दोनों ही जगत के अति परिचित और अति प्रमाणित सत्य है। तुलसीदास ने अफसोस के साथ इनकी सच्चाई पर मुहर लगाई थी। धरा को परमान यही तुलसी जो फरा सो झरा, जो बरा सो बुताना।
मैं शिरीष के फूलों को देखकर कहता हूँ कि क्यों नहीं फलते ही समझ लेते बाबा की झड़ना निश्चित है। आगे इसके पक्ष में वो कहते हैं कि जीवन पर्यंत दुरंत प्राणधारा और सर्वव्यापक कालाग्नि का संघर्ष निरंतर चल रहा है और मूर्ख समझते हैं कि जहाँ बने हैं वही देर तक बने रहें तो काल देवता की आंख बच जाएगी, जबकि ऐसा नहीं है। आगे फिर शिरीष को एक अवधूत यानी सन्यासी बताते हुए अन्य सन्यासियों को इसमें शामिल करते हुए द्विवेदी जी कहते हैं कि कालिदास गांधी जी की तरह ही शिरीष का फूल भी एक अवधूत है जो वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और कठोर है। फिर कालिदास और उनके हृदय की चर्चा करते हैं कि किस प्रकार से कालिदास ने शकुंतला के एक एक सौंदर्य के चीज़ों को बड़े ही मार्मिक तरीके से, बड़े ही मन से लिखा है, वर्णित किया है, जिससे यह लगता है कि शकुंतला कालिदास के हृदय से निकली थी। यह यहाँ से यह स्पष्ट करना चाहते हैं कि इस तरीके से कवियों का हृदय होता है, आजकल के कवियों के हृदय की तरह नहीं। कालिदास सौंदर्य के बाह्य आवरण को भेद कर उसके भीतर तक पहुंच सकते थे। दुख हो कि सुख, वे अपना भावरस उस अनासक्त कृपिवल की भांति खींच लेते थे जो निर्दलित इच्छुदंड से रस निकाल लेता है। कालिदास महान थे, क्यों? क्योंकि वे अनासक्त रह सके थे। कुछ इसी श्रेणी की अनासक्ति आधुनिक हिंदी कवि सुमित्रानंदन पंत में है। कवि और रविंद्र नाथ में यह अनासक्ति थी। और अब आगे आज के समाज और राजनीति में अवधूत की कमी पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि शिरीष तरु सचमुच पक्के अवधूत की भांति मेरे मन में ऐसी तरंगे जगा देता है जो ऊपर की ओर उठती है। इस चिलकती धूप में इतना सरस वह कैसे बना रहता है? क्या यह बाह्य परिवर्तन, धूप, वर्षा, आंधी, लू अपने आप में सत्य नहीं है? जो हमारे देश से यह मारकाट, अग्निदाह, लूटपाट, खून खच्चर का बवंडर बह गया है। शिरीष वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और इतना कठोर है, गांधी भी वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और इतना कठोर हो सका था। मैं जब जब शिरीष की ओर देखता हूँ तब तक हुक उठती है, हाय वह अवधूत आज कहाँ है।
और निबंध के अंत में शिरीष के पेड़ को अवधूत मानते हुए वातावरण में इसके संघर्ष को बताते हुए आज के सामाजिक और राजनीतिक लोगों पर व्यंग करते हुए यह संदेश देना चाहते हैं कि शिरीष जैसा संन्यासी तो आज भी संघर्ष करते हुए समाज में दिखाई दे रहा है, परंतु गांधी, सुमित्रानंदन पंत, कविवर रविंद्र और कालिदास जैसे संन्यासी कहाँ हैं। तो साथियों, यह था पाठ का सारांश। हमने प्रयास किया है कि पाठ के मुख्य मुख्य बातों को आपके सामने रखा जाए। वैसे एक संकेत दे दें आपको कि कालिदास इनके अशोक के फूल में भी हैं और यहाँ भी हैं, यानी कि कहीं ना कहीं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कालिदास के विचारों से बहुत ही प्रभावित थे। अगर साहित्यिक समीक्षा की बात किया जाए तो हमने जो सारांश बताया उसको लिखते हुए उसकी भाषा शैली को जोड़ दिया जाए तो यह साहित्यिक समीक्षा हो जाएगी। तो आइए भाषा शैली को देखते हैं। यह निबंध भी अशोक का फूल की भांति ही व्यक्तित्व व्यंजक ललित निबंध है। यह आत्मपरक शैली में लिखा गया निबंध है। विषय के माध्यम से उद्दीप्त भावों, विचारों एवं घटनाओं के अनुभव पर भी लेखक ने पर्याप्त प्रकाश डाला है। इसमें विचारों की प्रधानता है। लोकोक्तियों, सूक्तियों एवं व्यंगों का भी इसमें प्रयोग द्विवेदी जी ने किया है। शब्दों की अगर बात किया जाए तो इसमें तत्सम, अरबी, फारसी और संस्कृत वाक्यों को भी इसमें शामिल किया है। उदाहरण के लिए अरबी शब्द हैं हजरत, मजबूत, फारसी शब्द अफसोस, लोक भाषा के शब्द धकियाकर, फक्कड़। इस निबंध में विचारों की प्रधानता है। कोमल कांत पदावली का भी प्रयोग किया गया है। निबंध से यद्यपि लेखक की स्वच्छंद मनोवृत्ति का पता चलता है, तथापि वह अपने विषय के प्रतिपादन में पूर्ण सफल रहे हैं, जिससे उनकी चिंतन की मौलिकता स्वयं स्पष्ट हो जाती है। इसमें हास्य व्यंग भी कहीं-कहीं दिखाई पड़ते हैं। आइए इससे संबंधित प्रश्नों को समझें कि कैसे लिखना है, क्या लिखना है। हमने इसमें पहले ही आपको बताया कि सारांश और भाषा शैली जो हमने अभी बताया, दोनों को मिला दीजिए, यह साहित्यिक समीक्षा हो जाएगी। अगर परीक्षा में इसके बारे में चर्चा करने के लिए आता है कि इस पाठ के बारे में संक्षेप में लिखिए तो भी आप लिख सकते हैं। अगर यह आता है कि इस पाठ की समीक्षा कीजिए तो भी जो हमने आपको अभी तक बताया है उनको भी आप लिख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात होती है कि आप अपनी भाषा में लिखिए। अगला प्रश्न अगर यह आता है कि इस पाठ की विशेषताएं क्या हैं, तो आप इस पाठ की विशेषताओं के तौर पे हमने जो आठ बिंदु बताए हैं, शिरीष का फूल और समाज, शिरीष के फूल का इतिहास, साहित्य में शिरीष का फूल, जीवन और सत्य पर प्रकाश, शिरीष और वर्णित संन्यासी कवि, कालिदास और उनका हृदय, अनासक्त पंत रविंद्रनाथ गांधी जी की चर्चा, आज के समाज और राजनीति में अवधूत की कमी, यह सारे इस पाठ की विशेषताओं में शामिल होगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपको कोई निबंध लिखना होता है तो आप बिंदु बनाते हैं। वैसे ही मैं यह मानूं कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने भी इस पाठ को लिखते समय कुछ इसी प्रकार से बिंदु बनाए और उसको लिख डाला। परीक्षा में आप बिंदुवार भी लिख सकते हैं, अगर आपको बिंदुवार लिखना है तो भी लिख सकते हैं, और कोई भी साहित्यिक निबंध बिंदुवार से नहीं लिखा जाता है। अतः हम यही कहेंगे आपसे कि आप भी प्रयास करिए। इस पाठ से संबंधित इन्हीं आठ बिंदुओं पर आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसीलिए ये आठ बिंदु हमने आपको बता दिए हैं और यह आठ बिंदु शिरीष के फूल पाठ से लिए गए हैं। यह बिंदु पाठ के उसी क्रम में है जिस क्रम में पाठ लिखा गया है। तो उम्मीद करते हैं कि मेरे द्वारा समझाई गई चीज़ें, बताई गई चीज़ें आपको पसंद आई होंगी, और अगर पसंद आई हैं तो हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए आप इस video को लाइक करके अपने साथियों के साथ शेयर कर सकते हैं। यही मेरा आग्रह होगा। यदि आपका कोई विचार हो तो आप नीचे कमेंट में जाकर देख सकते हैं। और हिंदी साहित्य से संबंधित हमने और भी बहुत सारे video Sahitya ganga पर डाले हुए हैं, उन सभी को कैटेगरी में बांटा हुआ है। उन सारे कैटेगरियों का link नीचे हमने दे दिया है, आप उसे देख सकते हैं। और यदि आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हमारी तरफ से कोई भी video अपलोड हो तो उसकी सूचना मिल सके। हम फिर मिलेंगे किसी नए बिंदु के साथ उसकी चर्चा लेकर के। तब तक के लिए जय हिंदी, जय भारत।